वेलकम टू दा मेत वारियर्ज आज हम लोग अपने नए टॉपिक से इस क्लास को सुरू करते हैं जिसका नाम क्या दे रखा है आपके इस्क्रीन पर नंबर सिस्टम एक बहुत ही बड़ा चैप्टर है जिसको आपको बहुत अच्छे से समझना है हरे क्लास को बहुत अच्छे से देखना और उस पर काम करना है क्योंकि नंबर सिस्टम परसेंटेज और रेशियो तीन बहुत बड़ी यूनिट है जो कि आपको बहुत ही काम देंगी जब आप सवाल को हल कर रहे होंगे तो आपको समझ में आएगा कि नंबर सिस्टम का क्या खेल है रेशियो का क्या खेल है और परसेंटेज का क्या खेल जब आप महत को खेलना सीख जाएं, लगाना नहीं, लगा तो सब लेते हैं, खेलने का मतलब है उसके जो अंग हैं, उनके साथ खेलना हैं, जब आप चालू कर देंगे, जब एक सवाल के आपको महत्रेड दो से तीन होंगे, तीन या चार होंगे, तो आपके लिए बहुत ही रहें उन सवालों को लगाने के लिए, कभी-कभी suppose that आपने कोई concept पढ़ रखा है, ठीक है, और वो क्या हुआ है, उस टाइम एक्जाम टाइम आपके दिमाग में हिट नहीं कर रहा है, तो आप क्या करेंगे, क्या उस सवाल को छोड़ देंगे, नहीं, आप उस पर क्या करे कुछ recreation है, recreation का मतलब है, आप option से भी जा सकते हैं, अगर आपको वो method आता है, तो आप option से भी जा सकते हैं, हर कोई बंदा option से नहीं सवालों को कर पाता है, जबकि आना हर एक तरीका चाहिए, क्योंकि पता है ना, paper में pressure रहता है, पता नहीं कौन सा, कब concept आपके दिमाग में हिट कर जाए, वो चीज ना हिट कर रही हूँ, है ना, तो सवाल को तभी आपने देखा होगा, कि मैं दोनों तरीके से बताने का परियास करता हूँ, कभी-कभी मैं आप लोगों को option से भी बता, इकाई का अंक क्या होता है, तो वो सारी बातें, इस नंबर सिस्टम में, इक आज गुड़न खंड क्या होते हैं, अब आज संख्याय क्या होती, वो किसे किसे कड़ जाती, उसका बहुत बड़ा काम आपको सवाल को लगाने में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, तो चलते हैं, आज की क्लास को सुरू करते हैं, तो नंबर सिस्टम आप यहां से समझ सिस्टम की, नंबर सिस्टम का उद्धिंदी क्या है, संख्या पद्धत, संख्या के सिस्टम को समझना की संख्या की पद्धत क्या है, कौन सी है, वो जानना चरूरी है, ठीक है, तो उसमें सबसे पहले आप समझेगा, कि कौन सी संख्या होती हैं, ऐसे आपने देखा हो कि फिस स शंख्या को अगर आप काउंटिंग में लिक रहे हैं इस तरीके से गिंति की संख्या को ही हम क्या कहते हैं प्राकृतिक संख्या कहते हैं आप बोल सकते हैं कि गिंति की जो भी संख्या है उसको क्या कहते हैं हम लोग प्राकृतिक संख्या कहते हैं और यही आपकी जो प्राकृतिक संख्या होती है क्या कहलाती है धनपूरा ठीक तो प्राकृति जो संग्या है आपकी वो कितनी होती है एक से लेके कितनी आप कहां तक गिन सकते हैं हमें नहीं पता अर्थार्थ काउंटेवल और अनकांटावल दोनों मिलकर क्या हो जाते हैं आपके प्राकरतिक संख्या मतलब जब आप इसी प्राकरतिक संख्या के आगे केवल क्या लगा दें जीरो क्या लगा दें मेरे भाई जीरो केवल जीरो को एट करने संख्या पूर्ण संख्या बन जाती अगर आप जीरो नहीं एट करेंगे तो क्या कहलाएगा प्राकरतिक संख्या अगर आपने जीरो एट कर लिया तो क्या कहलाएगा पूर्ण संख्या ठीक है तो यह इस तरीक होते हैं मैनस के जो टर्म जैसे माइनस तो मैनस तीन कुछ भी टर्मख थीक और जीरो ठीक मेरे भाई समझे keen gegen एक true return कोवता है तो टवारण सेस्षी माइनस creams 2 मैनस 309 मैनस कर जीरो और अब और्यवर्टिक फॉर्स के चिभी टर्म माइनस के जो टर्म रहते हैं कि रिनन पू्रण को और थन पूणांग को और जीरो जीरो को भी आप इंक्लूट करना पड़ेगा किसमें पूरांक में तब क्या बनेगा पूमाइग दसäreल होता आपका पूना का तयाल होता है। तो यह होते हैं आपके पूना ठीक है पूना खूरें आपको समंझे निक पूरां के दो बागों देट अधक पूरें जो टेन झालते हैं भी बहुत अच्छे से डिस्क्राइब आपकी सामने कर दूँगा पहले मैं आपको जो है बेसिक सा जो जानकारी वह मैं आपको देना चाहता हूं ठीक है तो उसके बाद फिर हम लोग इस डेटा पर बात करेंगे कि वास्तविक संक्या क्या होती काल्पनिक्स लब रियल नंबर्स क्या होते हैं मेजनेरी नंबर्स क्या होते हैं ना इन सारी चीजों पर भी हम लोग अभी बात करेंगे पहले हम बात करते हैं संक्या दो से विभाजित होने वाली संक्या क्या क्या थी मेरे बाई संक्या अब सब लोग जानते हैं ना दो से विभाजित होन इन्फाइनाइट तक जाए यहां से यह क्या जाते हैं इन्फाइनेट तक और यह क्या रहेगा इंक्लूड रहेगा तब आपका क्या बनेगा पूरांग कोई भी इंटीजर बनकर तयार हुता पूरांग का यही कि दानात्मक पूरांग और आपका क्या जीरो ठीक यह सारे विवाजी दोने वली संख्या जये विवाजी, विवाजी दोने वाली स सारी तो कौन, क्योंगे दो एक ό…" ऑपकी तरिके ये भी गहां त क जाएं गई, तक आपकी समसंख्या, भी समसंख्या चलते हैं अंगली संख्या पर अब भाज संख्या भाज अभाज ठीक बहुत आराम समझा रहा हूं बहुत अच्छे से इससे ज़्यादा इनका काम ज्यादा नहीं पड़ने वाला प्राइग्जाम में इस तरीके से आप से थोड़ी नाएगा कि यार आप विसम संख्या की पर तो भाज संख्या जो होती जो संख्या है स्वयम बात को समझेगा जो संख्या है स्वयम तथा एक के अतरिक्त बात को समझेगा जो संख्या है स्वयम से तो कटे और एक से भी कटे और उसके अलावा अतरिक्त भी किसी संख्या से कटे मेरी बात को समझेगा कि जो संख्या है खुद से भी कटे, एक से भी कटे, और अन किसी संक्या से भी कटे, तो उन्हें हम क्या कहते हैं, भाज संक्या गएते हैं, जैसे, एक्जाम्पिल के साथ समझेगा, कि अगर suppose that आपके सामने, मैं लिख देता हूँ, ठीक है, तो चार जो है, अपने आप से भी कटे, किस से, ठीक है, फिर अगर मैं इसको दो से काटना चाहूँ, तो ये दो से भी क्या, कट जाएगा, ठीक, और एक से भी कट जाएगा, अर्थ किसरी भी फालो कर रहा, अर्थार दिये का है मरे भाई, भाज संक्या, ठीक, ये क्या है, भाज संक्या, भाज संक्या ये क्या परिवासा निकल कर रहा है, जो अपने आप से, ठीक है, फिर जो है, क्या नाम, आपका एक से, और किसी अतरिक्त संक्या से भी कटे, तो उसे हम ठिक अब आभाज संख्या की परिवासा है अभाज संख्या केवल अपने आप अर्थार दो है जैसे अपने कह लिए दो को एक संख्या लिए तो इसको मकर दो से काटें तो दो से भी यह कट जाएगा ठीक और अगर हम एक से काटें तो भी यह कट जाएगा ठीक है तो यह क्या हुआ यह अपने आप अब आपके लावा किसी और संख्या से ना कटें उन्हें हम क्या कहते हैं अब आज संख्या कहते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं मिर भाई अब आज संख्या ठीक है समझ सकते हैं या नहीं कि अगर मैं आप से बोलूं कि सैंटिस है ठीक है सैंटिस संख्या कैसी है भाज है या अब आज तो आप मुझे चेक किस तरीके से करेंगे कि पहले तो अपने आप से कट रहा हाँ आपने देखा यारी घट रहा रहा एक से भी कट रहा ठीक सारी संख्याना आप इस तरीके से अब आपकी जो पूरी इतना सब आपका होगे बात करेंगे से अभाज संख्या पर इस पर से अभाज संख्या इस पर से अभाज संख्या दो संख्याओं का जैसे पेर अमने उठाया, suppose that, दो और पाँच, ठीक है, दो संख्याओं ली, अमने एक संख्याओं ली, दो और एक पाँच, इन दोनों में केवल जब क्या हो, केवल एक के लावा, और किसी से ये ना कटे, मेरी बाद, जिसमें केवल क्या हो, उबहने श्रगुडन खर, योगन में केवल एक हो, और कुछ ना हो, एक के लावा, जैसे दो पाँच, और आपका हो गया, तीन पाँच, पाँच और साथ, इस तरीके से ये निकल कर आया, किसा है अब आज संख्या कहलेंगे, ठीक, और अगर हम लोग बात करें, आप किस पर बात करते हैं, तो ये हो गया आपका अबाज संख्या, अब इनकी संख्या पर देखिए, प्राकृतिक संख्या इंफाइनाइट होगी, पूर्ण संख्या मेरे भाई कितनी होगी, इंफा पूच देता है, अबाज संख्या के रिलेटेड, अबाज संख्या में आपसे यार कभी-कभी पूच देगा, लिख लीजेगा, मैंने कहीं पर देखा है, कहीं एक्जाम में ये पूचा गया है, छोटे एक्जाम में कि, कि एक से लेकर, इस बात को आप थोड़ा सा नोट ड संख्या होती है, एक इसी में प्रश्न और लिखिएगा, कि एक से लेकर, पचास तक कितनी होती, ठीक है मेरे वाई, और फिर पचास से सो तक, दो चीजें आप, तीन सवाल आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ, जिसको आप लोग बताईएगा, कि ये संख्या कितनी होती कि ये कभी-कभी पूल दिया, देखिए सम भी सम तो सब बता लेंगे, कि सम में क्या होता है, कि भाई, दो, चार, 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 आट, दस इस तरीके से लिखते हैं, पचास सम है, उसमें सो कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है, एक छोड़ छोड़ के, लेकिन इसमें बच्चे अक्सर जो है, कनफीर हो जाते हैं, अबाज संक्या में, कि यार, ये अबाज संक्या कितनी होती हैं, एक से लेकर 100 तक, बहुत परिशान किया जाता है, कि 37 कैसी संक्या, 83 कैसी संक्या है, या 89 कैसी संक्या, तो ये सब आप लोगों को पता होना चाहिए, कि क्या होता है, चलि कि एक लेकर सो तक तो रटा दिया गया ठीक तो बंदे को याद दें में फचीस संख्या होथी है लेकिन अब मैंने अगर सवाल आ आफ़ी ओमादिया कि पचास से सौ तक कितनी होती तो नहीं पता और एक से तक कह थिए थे जोünde भी नहीं पता है लेकिन हमें टोटल पता है और मैं एककर लिखने को कहती है त्बहुत से अभी काकॉंग हो जाएं गहीं कि कॉन सिंक्ञाओं हैं हैं और उस पर फिर हम लोग प्रेस करिएगा दो तीन पांच साथ ठीक है जारा तेरा सत्रा उन्निस तेईस तेईस एकतिस सैंतिस एकतालिस तिरतालिस और आपका क्या है सैंतालिस यहीं पर इसको रोकते हैं अब मैं गर आपसे पूछू कि एक से लेकर पचास तक कितनी संक्या होती है भाज तो आप लोग इसको काउंट कर लीजे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोड़ा, पंदरा, अर्थार पंदरा संक्या है क्या होती है अब आप संक्या है कहां से कहां तक एक से लेकर पचास तक मेरे भाई कितनी अबास संक्या होती तो आप तुरत आज के बाद आंसर बताएंगे फंदरा ठीक है टोटल कितनी होती पच्छेस और अगर मैं आपसे पचास से सो के बीच इतनी हमासे नहीं होती तो वह भी हम लोग निकाल दखते पच्छेस से पंदरा चलाएं कितना मचारा तस लेकिन को देख लेते कंगो से होती है ना कौन कांज भी त्रेपर उन सट्ट ठीक है एक सट्ट शच सरसट एक अटतर ती अथर एक असी तिरासी नवासी और कौन सी है अपक्छा थे कह तो इनको आप लोग काउंट कर लिजी यगा तीन दों पांच तीन दों पांच अर्थार कितनी हो गहीं तस्त अर् 50 से 100 तक आपकी क्या होती हैं तक हम लोगों ने इस तरीके से आपको आंसर बता दिया है कि एक से लेकर 100 तक कितनी अबाद संख्या होती है तो आप बुताएंगे आज के बाद 25 मैंने आपको नोट डाउन करके भी दिखा दिया और अगर मैं आपसे कभी पूश्य दूँ कि प करते हैं परमे-शन्झए लोंनिया बहुत ही कि समझने वाली चीजेह इसको बहुत अच्छ आइए समझेगा पर बसंग कैम वे पूरांग जिनकोई लेख सके पी बते-क वाम प्वाम बात को समझेगा, P बटे Q के form में लिख सके हैं, और Q does not equal to 0, इस बात को समझेगा, पर्मे संख्या हैं क्या होती हूँ, उनको समझते हैं, P बटे Q के रूप में लिखी जा सकने वाली संख्या हैं, पर्मे संख्या हैं कहलाती हैं, लेकिन Q does not equal to 0, होना चाहिए, अर्थात Q कभ दोरों पूरां भुने चाहिए, इस बात को रहात रखीएगा आप लोग, कि P और Q कैसे होने चाहिए, पूरां, और Q does not equal to 0, Q कभी 0 ने, जैसे आपने चार लिखा, है ना, तो ये क्या पर्मे संख्या हैं, कैसे, इसमें एक तो और लेटी अपने आप लिखा ही होता, हमें स इसा लिखा होता, कि 4 बटे एक क्या है, ये पर्मे संख्या है, ठीक है, लेकिन अगर मैं 4 बटे 0 लग दो, क्या ये पर्मे संख्या है, तो आप बोलेंगे नहीं, क्योंकि Q जो है, ये P है, और ये, ये P है, और ये आपका क्या है Q, लेकिन उसने परिवास्ताम क्या बोल द चाहिए बंन है वाइस बटे शाथ साथ बठे नो लेकिन और साथ बटे शाथ भी आपकी क्या है लेकिन अगर मैं साथ की नीचे क्या लिख दूँ जी रो तहूं परमे संख्या नहीं रहे जाती इस बात को समझे गा कि परमे शंख्या की पर वासा निकल के आई कि पी बटे क् के फॉर्म में ना लिखा जा सकी जैसे आप सोचे कि कौन सी संख्या है ऐसी जिने नहीं लिखा जा सकता है मैं बता रहा हूँ आपको कि एक आपकी होगी पाई बात को समझेगा पाई ठीक है पाई का इसी अपरिमे संख्या है और आप आओ गया रूड दो रूड पांच रू मिनस भी लगा सकते उससे कोई क्या फरक पड़ेगा नहीं पड़ेगा ठीक है तो यह आपकी हो गई अपरिमे संख्या है इसी से एक प्रश्ण अक्सर आपको परिशानी पैदा करता होगा हमेशा एक्जाम में मैंने ठीटी और इन जैसे एक्जामों में देखा है कि प्रहा अगर मैं आपसे पूछू लेकिन अगर मैं वसे पूचूंकि 22 बटे 7 का क्थे संख्या 22 बटे 7 तो आप बताएंगे क्या तो परिमे संख्या तो परिमे संख्या आप डिफिर्ञं को समझें यहां पर खेल लिगा eqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqq पाई एक परफुक संख्या क्या होती है तो परेम और अपर्मे है दोनों को मिलाने से जुझ संख्या की मतलब है रियल नंबर औसे लोग इंगलिस के भी छात्र होंगे याँ पर, तो उनके लिए मैं बता दो कि रियल नम्बर, रियल नम्बर क्या होतने? परिमे संक्या और अपरिमे संक्या दोनों का समलित रूप क्या कहलाएगा? वास्तुविक संक्या है कहलाएगा. अरथात पाई और बाइस बटे सा साथ वास्तुविक संक्या है अगर मैं आप से पूझ दू कि पाई और बाइस बटे साथ क्या है तो ये एक वास्तुविक संक्या रियल लंबर है बट अगर मैं उसी में से पूझ दू कि परिमे और अपरिमे तो आपको इस तरीके से उसको पूरांग को क्या क्या होते हैं कि अपको इस तरीके के सवाल पूचता है कि प्रथम टिन कर्मागत पूढांकों का योग इतना या इस तरीक अप लोगों उन्हों को लिख देता हूं क्रमागत पूढांक का मतलब है अग्प्रेक्टिकल से समझें कि जी सप्बसेंगें दो तीर चार पांच ये क्या है क्रिमागत पूणा एक सिश्टम चीरे और इनका सदेवत डिफ्रेंस कितना होगा ये हो क्रिमागत पूडाग कर दिफ्रेंस एक होता है अर्थाद अगर हम 2 को x मान ले ठीक है 2 को अगर हम लोग x मान ले तो 3 को क्या मान सकते 2 प्लस 1 अर्थार्थ x प्लस क्या होगा है ठीक है फिर अगर हम इसको मान ले तो 2 प्लस 2 इसको लिखा जा सकते 2 प्लस 2 4 अर्थार्थ क्या होगा x प्लस 2 अगर मैं इसकी बात करूँ तो 2 प्लस क्या हो जाएगा 3 अर्थार 2 को हमने क्या माना है X तो यह कितना हो जाएगा X प्लस 3 तो यह क्रमा का जो पूरांगे X, X प्लस 1, X प्लस 2 और X प्लस 3 इस तरीकी और इनका जो difference होगा सदेव कितना होगा मेरे भाई 1 का अंतर हो कितने का अंतर होगा आप करके देख लिजी इन 2 में कितने का अंतर है X प्लस 1 माइनस X अर्थार 2 का अगर आप इसका इसका करेंगे X प्लस 2 माइनस X प्लस 1 तो आपका क्या हो जाएगा X से 1 कर जाएगा और कितना जाएगा अंतर कर रहे हैं तो यहां पर माइनस हो जाएगा दिए कितना जाएगा अर्थार्थ इन दोनों का सदेव कितना अंतर होगा एक होगा अब मैं गर आप से यहीं पर पोस्ट दूँ कि क्रमागत समसंख्यां क्या होती क्रमागत समसंख्यां ठीक है तो क्रमागत समसंख्यां किस दो को यक्स माल लूँ, दो को क्या माल लूँ यक्स? शहार को किस तरीके से लिख सकता हूँ? दो प्लस दो, इसको किस तरीके से लिख सकता हूँ? दो प्लस चार, और इसको किस तरीके से लिख सकता हूँ? दो प्लस चार, और इसको किस तरीके से लिख सकता हूँ? बीच वाली का मान बताईए या पहले वाली का मान बताईए या थीसरी वाली का तो इस जगे से वो creation होता है इस चीज को आप लोग समझेजिए इसी तरीगे से करमागत विसम संख्यां भी होती है ना तो उनमें भी सदर difference कितने का रहेगा मेरे भाई दो का क्योंकि यह वहाँ साथ इस तरीके से आपका हो जाता है ना लोग जो पढ़ रहे हैं उसका जो आज सार रहा इस फिगर के मादल से अब समझते हैं पूरा मैंने आपको पहले इंडिटेल जानकारी दे दी है ना किसी की निगमन विधी रहती किसी की आगमन दो विधिया होती है ना प्रत्यच मैं इस तरीके से चला कि आपको बेसिक लेवल पूरा बता दिया कि या यह यह चीजें होती है आपको कन्फीजन नहीं होनी ठीक अब उसके बाद हम लोग इस पर बात करते हैं इस फिगर पर क्यों मैंने बनाए उसको आप समझेगा कॉंपलेक्स नंबर के दो भाग होते है वास्तविक संख्या और कालपनिक संख्या ठीक है वास्तविक नंबर जो कि मैंने आपको बताए कि रियल नंबर है यही हम लोगों को पढ़ना है हम लोग क्या पढ़ना है बाई रियल नंबर पढ़ना है ना कि क्या पढ़ना है इमेजनेरी नंबर ठीक है कालपनिक संख्य उसके दो भागोंगे परमेसंदट मैंने क्या बताई कि जिसको पीबटे क्यूकियो के फ़ा «लेक्ज नृटց जएसे पाई» है पर सिंख्या और यह किर पर नेज करें टेकी और वास्तिविसे यौन संख्या कई इन दोनों को हम संथवित रुप से लिगे बात करते हैं पूना पूरांग् संख्या क्या होती है नातमक पूरांग और जीरों मिला कर जब जो संख्या वं seemingly उसे हमको किए पुडांग संखिया, इनके फिर क्या हुए, दोबाग हुए, धरहातमख पूरांग, और एक भशी म्थो फिर क्या हुए, धरहातमख संखिया किसमे बठी? दो में तो आपका निकल गराए प्रकृतिक संक्यां, नेचुरल नंबर सब्सक्राइब को समझेगा अभी जब नोट डॉट किया था आपको याद कर वागती तो ती पांच साथ यह चला अपनी सीरी चल लेते हैं सारी अभाज संख्याएं बिसम होती हैं इस BATKO आप समझें केवल Лेकिन यहां पर दो को छोड़ कर इस बात को आप समझीगा सारी अबाज संख्याएं बिसम होती हैं केवल किसको मेरे बाईלה छोड़कर तोbelt कर ठीक यह आप point note के लिए कभी कभी आ सकता है तो अगर मैं आपसे पूछ दू यही पर एक प्रश्ण बन कर आता है मेरे बाई क्या निकल कर आता है कि सम अबाज संख्या है सारी अबाज संख्या क्या होती बिसम होती केवल दो को छोड़ कर तो दो क्या हो गया सम संख्या है ठेक तो दो हो गई लिएlex सम अबाज भी है दो क्या है एक सम संख्या भी है और अबाज संख्या अरथार जी दोनों प्रफटिच को क्या कर रहा है फॉलो कर रहा है तो अगर मैं आपसे पूछ दूं कि कोई एक सम अबाज संख्या बताए ये तो केवल और केवल कौन सी होगी मेरे भाई दो के लावा कोई ऐसी संख्या नहीं जो कि आपकी समभाज संख्या हो ठेक दो बातें आप लोगों ने समझ लिए यहां पर अभास क्योंकि अभास संख्या से रिल्ट बहुत से क्विश्चन आपको याम में दें ने क्योंकि बच्चों confusion रहती है सम भी सम में तो कोई confusion रहती है लेकिन अभास संख्या बहुत से confusion create हो जाती है तो एक और मैं आपसे पूछता हूँ कि अगर दो अभाज संख्या का योग किया जाए मेरे बाई समझेगा सवाल को कि दो अभाज संख्या का योग कैसा होगा आप दो अभाज संख्या होगा योग सदयव सम होगा लेकिन फिर एक condition नीचे उसने लगा दिया exceptional कि दो को छोड़ कर दो के साथ मत जोड़िएगा इस दो को आटा दीजिएगा बात बागी आपके जितने भी है तीन पाच साथ क्यारा तेरा सत्तरा उन्नीस जो भी है आपकी 29 चाहिए आप जहां चले हैं अब अगर मैं आपको एड करने के लिए लेकिन दो को छोड़ कर दो को क्या करना है छोड़ना है फिर मैं दो की भी प्रापर्टीज बता रहा हूं अगर मैं तीन से पांच को जोड़ता हूं तो क्या बनेगा आठ आठ कैसी संख्या है अगर मै तीन के साथ तेरा को जोड़ता हूँ तो क्या बनता है सोला अर्थार्थ ये भी क्या है मेरे भाई समसंग्या अगर मैं सत्तरा को उन्तिस के साथ जोड़ता हूँ तो कितना आ जाता है आपका नौसा सोला एक छियालेस तो छियालेस भी कैसी संग्या अगर मैं दो के साथ वही करिया करता हूँ, देखेगा, दो के साथ अगर मैं इनी तीन को जोड़ा तो कितना बनना, पाच, दो के साथ अगर मैं साथ को जोड़ता हूँ, तो कितना बनना, ग्यारा, दो के साथ अगर मैं साथ को जोड़ता हूँ, कितना बनेगा, नो, नो कैसी संक्या लेकिन अगर मैं दो के साथ 29 को जोड़ता हूं तो क्या बना 31 कैसी संक्या बिसम संक्या अर्थारत एक result निकल कराया कि जितनी भी अभाज संक्या है कि वह दो को छोड़कर अगर हम किसी को भी उनके साथ एड करते हैं तो सदयो कैसी संक्या रहेगी संक्या रहेगी अगले कॉंसेप्ट की तरह बढ़ यह आप सब लोग नोट डाउन करिए जो यह मैं बताता जा रहा हूं आप लोगों को अब एक बात अगर तीन अबाज संक्या को अभी तो दो का चला अगर तीन अबाज संक्याओं को जोड़ा जाए तीन अबाज संक्याओं को अभी जोड़ा जाए मेरी बात को समझेगा कि तीन अबाज संक्याओं को योग संसंक्या हो बात को समझेगा तीन अबाज संक्याओं को योग जैसे आ समसंख्या आता है कब जब उस तीन संख्याओं में से कोई एक संख्या दो का होना जरूरी है बात को समझेगा तीन अभाज संख्याओं को जोड़ने पर यदि हमें समसंख्या पराप्त होती है तो उसमें से एक सदयो दो जरूर रही होगी बात को आप इस बात को समझेगा अ आपको जोड़ना है 11 13 और आपको कहा जोड़ना है 11 13 और 17 तीन यह आपकी अबाशंक्या कैसी 11 13 और 17 इसको आप एड़ करिएगा तो कित्रा ने तीन ने 4 7 11 11 और 40 तो क्या यह समसंक्या नहीं बिसमसंक्या ठीक है तो अगर मैं इसी जगे 11 को हटा कर यहां पर दो लिख देता हो तो 13 15 कित्रा हो जाएगा 32 अर्थायत क्या हुआ यह समसंक्या तो मेरे जो कहने का मदलब है वह आप समझेगा कि तीन अबाशंक्या को जोड़ने पर हमें समसंक्या प्राप्त हो रही है तो उसमें से एक संक्या दो जरूर रहे ठीक इस बात को आप समझ गय चलते हैं अगले अबाशंक्या की ही कॉंसेट पर आपको जरूरी अबाशंक्या तीन अंकों की कभी कभी देखने को मिल जाता है एक्जाम में कि तीन अंकों की सबसे चोटी अबाशंक्या बताईए आप लोग प्रशल को सुनिये और आंसर वीडियो को पहुच करके दीजि सबसे बड़ी सबसे बड़ी से बड़ी संक्या कि तो यह कुछ आज concept था आप लोगों को उम्मीद करता हूं मजा आई होगी बहुत अच्छे से बहुत basic label से मैंने समझाने की पूरी कोशिस की अपनी तरफ से अगर कोई कमी रह गई हो ना तो आप comment में या मुझे message भी कर सकते हैं ठीक है नंबर मैं आपको description में दे देता हूं तो इसलिए आ अरकॉंसी होती नहीं जो दोनों property को apply कि और वही समझाने की भी और अबाज संग्या की भी तो इन सारी चीज़ों को आपको देखना है तो उसी समझाने किसे क्या निकल का है तो दो क्या करता है संगी पूर परटीज वालो करता और अबाज संग्या की और आप इस तारीखी स्कार्वाइब जो यह बताया जाता है कि एक्स प्लस दो एक्स प्लस चार समसंख्या में एक्स मान कि इस तरीके से लगे नहीं आप वहाँ पर देखना किस तरीके से सवाल होते हैं पढ़ा असाली से ठेक है तो मिलते हैं अगली वीडियो